What's up everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching SPS Astrology. Astrology. <laughs> Guys, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप कर्जा ले लेते हैं, कहीं से भी कर्जा ले लिया, दस बीस हजार, पचास हजार, एक लाख, दो लाख, दस लाख ले तो लिया, लेकिन जब उसको repay करने का टाइम आता है तो आप उसको repay नहीं कर पाते हैं। तो इसके पीछे का Reason क्या है? और ये जो परेशानी है ये बहुत लोगों के साथ जुड़ी हुई है। बहुत सारे बेचारे ऐसे लोग हैं जो बहुत परेशान हैं, कमाते बहुत अच्छा है, हर चीज है उनके पास, लेकिन फिर भी ये जो कर्जा है ना, पीछा नहीं छोड़ता। और जो इंसान कर्जदार होता है वो परेशान ही रहता है। ऋण, रोग और शत्रु जिसके पीछे लग गए वो इंसान परेशान ही रहता है। तो जल्दी से जल्दी ऋण, रोग और शत्रु का नाश कर दो। और अगर ये चीज आपको बार-बार परेशान करती रहेगी तो आप मेंटली, फिजिकली हर तरफ से अपने आप को कमजोर और असहाय महसूस करेंगे। कर्जा होने के पीछे बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिनके कारण इंसान कर्जदार बनता है। पहला कारण है फिजूल खर्ची। जो भी आप खर्चा कर रहे हैं सोच समझ के नहीं कर रहे हैं, इसलिए आप कर्जदार हो जाते हैं। लोगों से पैसे ले लेते हैं, शॉपिंग कर लेते हैं, जो भी काम है उसका पूरा कर लेते हैं। बाद में जब अपनी कमाई होती है तो आपको लगता है कि ये जो सारा पैसा है जो मैंने कमाया है ये तो सब कर्जे में जा रहा है। तो उससे क्या होता है, आपको और कर्जा लेना पड़ता है। दूसरी जो वजह है, दूसरी वजह है कमाई का प्रॉपर ना होना। अगर कमाई आपकी प्रॉपर तरीके से नहीं हो रही है, अटक अटक के हो रही है, रुक रुक के हो रही है, या जितना आपका खर्चा है उससे कम अगर आप पैसे कमा रहे हो तब भी आप कर्जदार बन सकते हो। क्योंकि खर्चा तो डेली का होता ही रहेगा, लेकिन अगर इनकम उससे कम है तो क्या होगा, तो आप कर्जदार बन जाओगे। तो इससे निकलने का तरीका क्या है और ऐसा कौन सा योग हमारे birth chart में बनता है कि जिससे पता चलता है कि हम कर्जे में क्यों आए, कर्जा हमारे ऊपर क्यों चढ़ा रहता है, इसके पीछे का Reason क्या है। तो आपको अपने birth chart को पहले देखना होगा। और कर्जे से निकलने का एक ही तरीका है, फिजूल खर्ची को बंद करें, कर्जा वर्जा लेना बंद करें और इनकम की तरफ, इनकम की तरफ अपना जो भी आपका इंटरेस्ट है इनकम की तरफ लगाएं उस इंटरेस्ट को, बाकी सारी चीज़ों को आप एक तरफ कर दें।
जितनी ज़्यादा इनकम आपकी होगी उतनी ही जल्दी आपका कर्जा खत्म होगा। लेकिन अगर इनकम नहीं है और इधर से ले रहे हैं, इधर दे रहे हैं, इधर से ले रहे हैं, इधर दे रहे हैं, तो कभी भी आप कर्जे से मुक्त नहीं हो पाएंगे। तो अपना सारा फोकस अपनी इनकम की तरफ लगाओ, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाओ, मेहनत करो और अपने कर्जे को ख़त्म करो और किसी भी काम के लिए कर्जा मत लो। अब अगर हालत बहुत ही ख़राब है कि कर्जा आपको लेना ही पड़ रहा है तो ले लो, लेकिन कोशिश ये करो कि कर्जा आपको लेना ना पड़े, क्योंकि कर्जदार जो इंसान है वो हर टाइम परेशान रहता है। उसके दोस्त यार, रिश्तेदार, उसके सगे संबंधी उससे परेशान रहते हैं। उनको लगता है कि इसको साथ बैठाना बेकार है, क्योंकि इसको साथ बैठाएंगे तो ये पैसे मांगेगा। तो दोस्त यार, रिश्तेदार भी आपसे दूर रहते हैं। तो कर्जा बहुत ही बेकार चीज़ है। अब कर्जदार आप क्यों बने, इसके पीछे का प्लेनेटरी Reason क्या है? इसके पीछे का प्लेनेटरी Reason है आपका Sixth house. आपके Sixth house में अगर Rahu, Ketu, Saturn या Mars की प्लेसमेंट होती है, या Rahu, Ketu, Saturn का अगर एस्पेक्ट पड़ जाता है, तब आप कर्जदार बन सकते हैं, तब आप कर्जदार बन सकते हैं। और Sixth house का Lord, Sixth house का Lord अगर इलेवेंथ house में आता है तब भी आप कर्जदार बन सकते हैं, क्योंकि इलेवेंथ house से गेन और Sixth house से कर्जा, कर्जे के थ्रू गेन, कर्जे के थ्रू गेन मतलब कहीं से आपने कर्जा लिया और उसके थ्रू आपने कोई काम कर लिया, तो ऐसे आप कर्जदार बन गए। दूसरा, Sixth house का Lord अगर फोर्थ house में जाता है तो घर के चक्कर में आपको कर्जा लेना पड़ता है। Sixth house का Lord अगर फर्स्ट house में जाता है तो आपके अपने चक्कर में आपको कर्जा लेना पड़ता है। आपका अपना चक्कर कुछ भी हो सकता है कि आप एक पॉलिटिकल लीडर बनना चाहते हैं, आप कुछ काम धंधा करना चाहते हैं, आप कुछ भी ऐसा करना चाहते हैं जिसके चक्कर में आपको कर्जा लेना पड़ सकता है। Sixth house का Lord अगर टेंथ house में आता है तो अपनी वैल्यू, अपनी पहचान को बनाने के लिए आपको कर्जा लेना पड़ता है, अपने कैरियर को चलाने के लिए आपको कर्जा लेना पड़ता है। Sixth house का Lord अगर सेकंड house में आता है तो अपनी फैमिली को चलाने के लिए, कुछ सेविंग को हासिल करने के लिए आपको कर्जा लेना पड़ता है। तो ऐसे कुछ योग हैं जिसके कारण आपको कर्जा लेना पड़ता है। और अगर Saturn, Rahu, Ketu, मंगल का अगर एस्पेक्ट पड़ जाता है Sixth house में, या Sixth house में उनकी प्लेसमेंट होती है, या Sixth house का Lord Rahu, Ketu, शनि, मंगल के साथ होता है, तब भी आपको कर्जा लेना पड़ सकता है। तो अगर आपके birth chart में ऐसा योग बन रहा है तो कोशिश ये करें कि कर्जे से दूर रहें, ऐसा कोई काम करें जिससे आपका डेली का खर्चा चलता रहे। ज़्यादा पैसा नहीं भी कमा रहे हैं लेकिन फिर भी इतना पैसा कमाएं जिससे डेली का जो आपका खर्चा पानी है वो चलता रहे और आप कर्जदार ना बने। और इसकी जो रेमेडी है वो बहुत ही सिंपल है। अगर Sixth house का Lord Rahu के साथ है तो Rahu की रेमेडी करें, Ketu के साथ है तो Ketu की करें, Saturn के साथ है तो Saturn करें, और अगर मंगल के साथ है तो मंगल की करें। और अगर मंगल का, Rahu का, शनि का या Ketu का अगर एस्पेक्ट Sixth house में पड़ रहा है तो मंगल की, Rahu की, शनि और Ketu की रेमेडी अलग अलग करें। Sixth house का Lord अगर आपका कंबस्ट हो जाता है तो उसकी कोई भी रेमेडी आपको नहीं करनी है। Sixth house का Lord अगर अपने एग्जल्टेशन में होता है तब भी आपको कोई भी रेमेडी नहीं करनी है। Sixth house का Lord अगर अपने डेबिलिटेशन में होता है तब Sixth house से संबंधित चीजों का दान आप कर सकते हैं, यानी उस ग्रह का दान कर सकते हैं जो ग्रह Sixth house का Lord है, उस ग्रह से संबंधित चीजों का दान कर सकते हैं, ताकि जो कर्जा देने वाला जो पर्सन है वो आपको ज्यादा परेशान ना करे। सो गाइज, अगर आपके birth chart में भी कोई ऐसा योग बनता है जिसके कारण आप कर्जदार हो चुके हैं और कर्जा repay नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप हमसे बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें, पर्सनली हमसे मिलना चाहें तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और गाइज आप हमसे बात भी कर सकते हैं। So guys, take care, love you all and good bye.